Welcome to Shiv motivation. आप सभी का स्वागत है श्रृंखला में खुशी कैसे प्राप्त करें। Happiness पासवर्ड जानना चाहते हैं? यस, तो आप सभी का स्वागत है। आज का जो प्रश्न आया है वो ही ऐसा है, जब हम किसी कार्य में व्यस्त हो जाते हैं तो जैसे दर्द को हम कुछ देर के लिए भूल जाते हैं और हम समझते हैं कि दर्द खत्म हो गया, जबकि थोड़ी देर के बाद वह फिर से शुरू हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? उत्तर, शायद हम कोई ना कोई परिस्थिति या कोई ना कोई अन्य तरीका ढूंढते हैं जिससे हम अपने मन को उससे हटा लें। इसी तरह भावनात्मक स्वास्थ्य में भी हम दर्द को भूलने के लिए कुछ ऐसा ही करते हैं, जैसे कि मैं ख़रीदारी करने जाऊँ, शॉपिंग, किसी से थोड़ी देर फ़ोन पर बात कर लूँ तो मैं अपने खालीपन को थोड़ी देर भूल जाऊँ। इससे दर्द तो गया नहीं, सिर्फ थोड़ी देर के लिए अप आपने अलग कर दिया। कहीं न कहीं हमने बहुत कुछ प्राप्त किया है, अभी भी बहुत कुछ कर रहे हैं और यह बहुत ही सुंदर जीवन है जिसके हीरो आप हैं। यह बहुत ही सुंदर जीवन है जिसके हीरो आप हैं। बहुत से लोग जीवन की इस सुंदरता का आनंद ही नहीं उठा पाते हैं, क्योंकि हमने आत्मा के स्वास्थ्य की तरफ ध्यान ही नहीं दिया और बाकी चीज़ों का तो हम बहुत अच्छी तरह से ध्यान रख रहे हैं, लेकिन हमारा जो आधारभूत पहल है, जहाँ से सारा कुछ शुरू होता है, उसका ही हमने ध्यान नहीं रखा। हमारा जीवन एक पेड़ की तरह है। अगर बीज की गुणवत्ता, क्वालिटी का हम ध्यान नहीं रखेंगे तो पौधा अच्छा नहीं होगा। हम कहते भी हैं कि हाँ, बाकी तना बहुत अच्छा है, शाखाएँ बहुत अच्छी हैं, पत्ते फल सब कुछ अच्छा है, लेकिन बीज की क्वालिटी अगर अच्छी नहीं होगी तो कहीं न कहीं हर समय कुछ न कुछ कमी रहेगी।
इसलिए हमेशा ध्यान रखें, mind is not a dustbin. Self care is the necessity. Take care. शुक्रिया।